हेलो जी, कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome back once again to Testbook super coaching. मेरा नाम है Vidhu वीरेश्वर शर्मा और एक और नया नोटिफिकेशन हमारे सामने यहाँ पर आ चुका है जो कि West Bengal cooperative service commission की तरफ से निकल कर आया है। कल हमने देखा इंडियन बैंक का एसओ का फॉर्म आया, आज आपका वेस्ट बंगाल co-operative bank का फॉर्म आया। एक आपके पास कर्नाटका co-operative bank या फिर कर्नाटका एपेक्स बैंक का भी फॉर्म आया है, लेकिन वहां पर जो नोटिफिकेशन है पूरी तरीके से कन्नड़ा में दिया हुआ है और वहां पर वैकेंसीज भी थोड़ी सी कम है, तो उसे हम कवर नहीं कर रहे हैं। बट यहाँ पर वेस्ट बंगाल वाला जो नोटिफिकेशन है इसे हम बहुत ही डिटेल में कवर करेंगे और जो भी लोग इंटरेस्टेड है उनके लिए सेशन काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, है ना। चलो शुरुआत करें। तो सबसे पहले अगर बात करें, आपका डेट ऑफ एप्लीकेशन जो है आपको दिया हुआ है, एक मिनट एक मिनट भाई, हाँ <clears throat> sorry, हम्म चलो भाई। तो सबसे पहले अगर बात करें, यहां पर आपके पास क्लरिकल कैडर के लिए पोस्ट जो है निकाली गई है आपकी वेस्ट बंगाल co-operative bank में। अगर हम बात करें, फॉर्म फिलिंग आपकी जो स्टार्ट होगी वो 11 मार्च से शुरू होते हुए 10 अप्रैल तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ठीक है, hello Rahul, welcome to the session. तो form filling will start from 11th from March and you can fill this form till 10th of April. तो लगभग आपके पास एक महीने का टाइम टाइम है इस फॉर्म को फिल करने के लिए। ओके, बाकी डिटेल्स की बात करें तो बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड दिया हुआ है, clerical cadre, that means West Bengal State Cooperative Bank clerk का आपका नोटिफिकेशन है। टोटल आपके पास 50 वैकेंसीज हैं, जनरल के लिए 25, ओबीसी के लिए टोटल 10 है, एससी के लिए 10 और एसटी के लिए आपके पास 5। तो कुल मिला के 50 आपकी जो है वैकेंसीज निकल कर आई हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें, graduate from any discipline with 50% marks. तो यहां पर आपके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ग्रेजुएशन आपके पास 50% मार्क्स से 50% मार्क्स या उससे ज्यादा का ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए। एक इंपॉर्टेंट चीज लिखी गई है, this is to note that the BTech and MTech from any institution accredited by AICTE will get the preference. That means simple सी बात है, जो आपके इंजीनियर्स हैं, इंजीनियर्स को यहां पर प्रेफरेंस दी जाएगी, ये बात बोली गई है। ओके, उसी के साथ अगर बात करें, दूसरा आपसे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा है, डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन और diploma in information technology from an institution shall be of a duration of six month. तो आपको यहाँ पर डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन भी आपके पास होना चाहिए और कम से कम सिक्स मंथ्स का डिप्लोमा आपका होना ही चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं। सैलरी की बात करें तो इनिशियल पे आपकी कितनी होगी?
Thirty eight thousand five one three. तो एक अच्छा खासा अमाउंट है, थर्टी लमसम आप अपने अलाउंसेस वगैरह भी मिला लीजिए तो अराउंड फोर्टी फोर्टी फाइव तक आपकी सैलरी हो जाएगी, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं, आगे हमें क्या दिया हुआ है, है ना। आ, ये सारी चीजें आपकी हो गई। ओके, एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर लिखी है जो कि काफी सारे लोगों के मन में जो डाउट है उसे क्लियर कर देगी। यहाँ पर लिखा है applicant shall have the ability to read, write and speak Bengali, ठीक है। आपके पास क्या है भाई, आपको बंगाली लिखना, पढ़ना और बोलना आना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, अदरवाइज फॉर्म फिलअप मत करना, आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर दी हुई है, not required for those whose mother tongue is Nepali, है ना। जो लोग नेपाली हैं, जिनकी मदर टंग नेपाली है, उनके लिए ये चीज एप्लीकेबल नहीं है, बाकी सभी के लिए ये चीज एप्लीकेबल है, ठीक है। उसी के साथ आगे अगर बात करें एज लिमिट की, अगर बात करें, अगर आप जनरल से हैं तो 18 साल से लेकर 40 साल की उम्र तक आप फॉर्म भर सकते हो। काफी बड़ा मार्जिन है आपका एज में, ठीक है। ऐसे आप अगर एससी से हैं तो 45, एसटी के लिए 45 और ओबीसी के लिए भी 45। तो लमसम मान के चलो 18 साल से 45 साल तक के बीच में आप इस फॉर्म को भर सकते हो अगर आप किसी कैटेगरी को बिलोंग करते हो तो, है ना। कैसे आपको अप्लाई करना है, अप्लाई करने का तरीका इन्होंने बताया हुआ है, ठीक है। एक तो आपका वैलिड ईमेल एड्रेस होना चाहिए, है ना। उसी के साथ साथ जो भी आपकी बेसिक आप जो आईबीपीएस के फॉर्म भरते टाइम इंफॉर्मेशन यहाँ पर फीड करते हैं, आपका नाम, आपकी टेक्निकल स्किल्स, है ना, फोटोग्राफ वगैरह, सारी चीजें आपको यहाँ पर लगानी पड़ेंगी, है ना। चलो उसके बाद अगर देखा जाए, आ, ये सब चीजें हो गई। हाँ, फीस की बात करते हैं। अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, एग्जामिनेशन फीस आपकी 400 है, प्रोसेसिंग फीस आपकी ढाई सौ रुपये, दैट मीन्स कुल मिला के अमाउंट आपका कितना है, 650, है ना। तो अगर आप किससे बिलोंग करते हैं भाई, जनरल या ओबीसी से, तो आपकी फीस कितनी रहेगी, सिक्स फिफ्टी रुपीज। और अगर आप रिजर्व्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए फीस आपकी है टू फिफ्टी, एग्जामिनेशन फीस आपकी नहीं लगेगी, बट जो प्रोसेसिंग फी है वो तो आपको पे करनी ही होगी, है ना। उसके बाद method of submission of application, तो एप्लीकेशन डालने के लिए आपको इस वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, W E B C S C dot O R G, यहीं से आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। मोड ऑफ पेमेंट आपका ऑनलाइन या कार्ड, कैश, यूपीआई कुछ भी रह सकता है। आ, ये सब हो गया, ठीक है। चलो भाई अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की।
सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या रहेगा। तो यहाँ से बोला गया है candidates will have to appear in online examination which consist of 150 questions, ठीक है, 150 क्वेश्चंस आपके पास निकल के आएँगे पाँच सब्जेक्ट के, है ना, और इन 150 मार्क्स के लिए आपको 150 क्वेश्चन के लिए 150 मार्क्स दिए जाएँगे। अब ये पाँच सब्जेक्ट आपके कौन से कौन से हैं? एक तो आपका क्वांट हो गया, क्वांट के साथ साथ रीजनिंग हो गया, जनरल अवेयरनेस हो गया, इंग्लिश हो गया और बंगाली हो गया। तो भाई जो लोग ये सोच रहे हैं, जिनके मन में सवाल था क्या दूसरे स्टेट के स्टूडेंट्स फॉर्म भर सकते हैं, तो देर आर क्लियरली आपको बोला गया कि आपके कोई भी चांस नहीं, अगर बंगाली आपको आती है तभी आप इसको भर पाओगे, otherwise you will not be able to fill this form, ठीक है। वन रेशो फोर की आपकी नेगेटिव मार्किंग है, मतलब वन बाय फोर मार्क्स आपका डिडक्ट कर लिया जाएगा। उसी के साथ दो घंटे का आपका एग्जाम होने वाला है, ठीक है। चलो उसी के साथ बात करें फिर आपके पास स्टेज टू है। स्टेज टू में candidate will also have to appear in the practical test in basic computer knowledge which is of 50 marks and qualifying in nature, है ना। स्टेज वन आपका ऑनलाइन एग्जाम, उसे आप क्लियर कर लोगे तो आपका प्रैक्टिकल एग्जाम जिसमें आपको कंप्यूटर का टेस्ट देना है, देन आपके पास आपका होगा इंटरव्यू, ठीक है। तो ये तीन कुल मिला के आपकी यहाँ पर प्रोसेस है पूरे के पूरे रिक्रूटमेंट में। Then total marks will be prepared by adding marks obtained in computer based test and marks obtained in interview, ठीक है। Okay, the first list of the candidates for the recommendation will be prepared on the basis of merit और the panel will be prepared with the, जो देखो जो फर्स्ट लिस्ट में आ जाएँगे उनको तो जॉब दे दी जाएगी, ठीक है। टोटल सीट दिव्यांशु 50 है, ठीक है, 50 टोटल वैकेंसीज आर देयर, है ना। बाकी जो है एक पैनल बनेगा और रिमेनिंग कैंडिडेट्स को उसके हिसाब से जो है वैकेंसी जो निकली उसके अकॉर्डिंग उनको पोस्टिंग दी जाएगी। The said panel shall remain valid for one year from the date of publication of first list of recommendation, ठीक है। चलो बाकी और कुछ यहाँ पर आपके लिए कहानी है क्या? बेसिक आपके एग्जामिनेशन रिलेटेड जो है चीजें हैं। अब यहाँ पर बोला गया है एग्जाम डेट और एग्जाम कब होना है, एडमिट कार्ड वगैरह कब आए हैं, आपके पास एसएमएस और मेल के द्वारा खबर पहुँच जाएगी ताकि आप टाइमली अपना एडमिट कार्ड वगैरह डाउनलोड कर लें, ठीक है। बाकी एज सच कुछ खास यहाँ पर हमें आ, नया तो नहीं दिया गया है, ओके। और बाकी आपको कोई भी अपडेट चेक करनी हो आप W E B C S C O R G पर जा सकते हैं, टाइम्स ऑफ इंडिया पर जा सकते हैं या फिर वर्तमान पत्रिका पर जा सकते हैं। इन तीनों जगह ही आपको ऑफिशियल अपडेट्स मिलेंगे। ऑलराइट, चलो भाई, तो ये था आपका कंप्लीट नोटिफिकेशन। एक बार फटाफट से समअप कर लिया जाए तो।
पचास वैकेंसीज निकल कर आई हैं क्लरिकल कैडर के लिए, जिसमें आपका ग्रेजुएशन होना बहुत जरूरी है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ। अड़तीस हजार से लेकर चालीस हजार के बीच आपकी सैलरी होगी। आ, फीस आपकी है साढ़े छह सौ रुपये, अनरिजर्व कैटेगरीज, रिजर्व कैटेगरीज के लिए ढाई सौ रुपये। एग्जाम आपका एक पेपर होगा डेढ़ सौ मार्क्स का, जिसमें बंगाली भी आएगी, और अगर आप इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो आपको बंगाली लिखना, पढ़ना, बोलना आना ही चाहिए, अदरवाइज इस फॉर्म को अप्लाई मत करना। ठीक है भाई। और एक और चीज यहाँ पर लिखी थी, जो भी आपकी जॉब पोस्टिंग वगैरह होगी वो कोलकाता और हावड़ा के रीजन में ही होगी। तो ये काफी अच्छी अपॉर्चुनिटीज है। हाँ राहुल, डिप्लोमा नेसेसरी यहाँ पर क्लियरली मेंशन्ड है। पहला आपका ग्रेजुएशन हो गया विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स। सेकंड लिखा हुआ है diploma in computer application in, in computer application और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कम से कम सिक्स मंथ्स का होना चाहिए। ठीक है, तो भाई जो भी लोग वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। ऑब्वियस सी बात है, आपको बंगाली भाषा लिखना, पढ़ना, बोलना आता होगा, आपके स्टेट में ही आपकी पोस्टिंग हो जाएगी। ठीक है भाई, तो जो भी लोग बंगाल से हमें देख रहे हैं बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, फटाफट से इस फॉर्म को भर दीजिए और तैयारी शुरू कर दीजिए। ऑलराइट, कोई भी और सवाल आपके मन में हो इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, उन सभी कमेंट्स का जवाब मैं जरूर जरूर दूंगा। Okay, so with that said, thank you everyone for joining in this session. मिलते हैं एक और नए सेशन में काफी जल्दी Testbook super coaching banking channel पर। तब तक के लिए bye bye and take care everyone.